अध्याय अठारह, डम्बलडोर की सेना। अम्ब्रिज तुम्हारी चिट्ठियाँ पढ़ रही है, हैरी। इसका और कोई स्पष्टीकरण हो ही नहीं सकता, हैरी ने बौखलाकर पूछा। तुम्हें लगता है कि अम्ब्रिज ने हेडविग पर हमला किया था? मुझे तो यही लगता है, हरमाइनी ने गंभीरता से कहा। अपने मेंढक को संभालो, वह भाग रहा है। हैरी ने छड़ी मेंढक की तरफ़ की, जो बड़ी उम्मीद से टेबल के दूसरे सिरे की तरफ़ फुदक रहा था। आगमनो, मेंढक उदासी से उड़कर उसके हाथ में लौट आया। निजी बातचीत का आनंद लेने के लिए सम्मोहन से अच्छी और कोई क्लास नहीं थी। आमतौर पर इसमें इतनी ज़्यादा हलचल और उथल पुथल होती थी कि किसी दूसरे की बातें सुन लेने का डर बहुत कम रहता था। आज कमरे में टर्राते मेंढकों और काँव काँव करते कौओं का शोर भरा हुआ था। इसके अलावा क्लास की खिड़कियों पर बारिश की बूंदें तेज़ी से टकरा भी रही थीं। जब हैरी, रॉन और हरमाइनी ने फुसफुसाकर इस बारे में बातचीत की कि अम्ब्रिज ने कैसे सीरियस को लगभग पकड़ ही लिया था तो किसी ने उस तरफ़ ध्यान नहीं दिया। हरमाइनी फुसफुसाकर बोली, मुझे इस बारे में तभी से शक हो गया था जब फिल्च ने तुम पर गोबर बमों का ऑर्डर देने का इल्ज़ाम लगाया था। उसका आरोप मूर्खतापूर्ण था और सरासर झूठा लग रहा था। मेरा मतलब है, तुम्हारी चिट्ठी पढ़ने के बाद यह स्पष्ट हो जाता कि तुम गोबर बमों का ऑर्डर नहीं दे रहे थे, इसलिए तुम किसी मुश्किल में नहीं फंसते। ये बड़ा ही कमज़ोर मज़ाक था, है ना? लेकिन फिर मैंने सोचा, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई बहाने से तुम्हारी चिट्ठी पढ़ना चाहता था। अगर ऐसा है तो अमरीश के लिए ऐसा करना बहुत आसान था। वे फिल्च को झूठी जानकारी देकर उससे तुम्हारी चिट्ठी जब्त करवा सकती थी, या फिर फिल्च से उसे चुराने का तरीका खोज सकती थी, या फिर उससे देखने को मांग सकती थी। मुझे नहीं लगता कि इसमें फिल्च को कोई आपत्ति होती। वह विद्यार्थियों के अधिकारों के लिए खड़ा ही कब हुआ है। हैरी, तुम्हारा मेंढक दबा जा रहा है। हैरी ने नीचे देखा। वह सचमुच मेंढक को इतनी कसकर दबा रहा था कि उसकी आँखें बाहर निकल पड़ रही थी। उसने उसे जल्दी से डेस्क पर रख दिया। हरमाइनी बोली, कल रात को तो यह बहुत ही करीबी मामला था। क्या पता अम्ब्रिज को मालूम है या नहीं कि यह कितना करीबी मामला था। चुप हो। जिस मेंढक पर वह अपने मौन सम्मोहन का अभ्यास कर रही थी, वह टर्राने के बीच में ही गूँगा हो गया और उसकी तरफ़ गुस्से से घूरने लगा। अगर उन्होंने स्नफल्स को पकड़ लिया होता, हैरी ने उसके अधूरे वाक्य को पूरा किया, तो शायद आज सुबह वह Azkaban में होता। उसने अपनी छड़ी बिना केंद्रित किए लहराई। उसका मेंढक किसी हरे गुब्बारे की तरह फूला और ज़ोर ज़ोर से सीटी बजाने लगा। चुप्पो! हरमाइनी ने तेज़ी से कहा और हैरी के मेंढक की तरफ़ छड़ी हिलाई, जिससे वह खामोशी से सामान्य आकार का होने लगा। देखो, उसे यह काम दोबारा नहीं करना चाहिए, बस इतनी सी बात है। मुझे नहीं पता कि हम उसे यह बात कैसे बताएँ, हम उसे उल्लू से तो नहीं बता सकते। रॉन ने कहा, मुझे नहीं लगता कि वह दोबारा यह जोखिम लेगा। वह मूर्ख नहीं है, वह जानता है कि वह बाल बाल बचा है। चुप्पो! उसके सामने खड़े बड़े और बदसूरत कौए ने ज़ोर से काँव काँव की। चुप्पो चुप्पो।
कौआ और ज़ोर ज़ोर से काव काव करने लगा। तुम अपनी छड़ी गलत तरीके से हिला रहे हो, हरमाइनी ने रॉन को आलोचनात्मक स्वर में कहा। तुम उसे लहराने के बजाय ज़ोर का झटका दो, रॉन ने दांत भींच कर कहा। कौवों पर जादू करना मेंढकों से ज़्यादा मुश्किल होता है। अच्छी बात है, अब हम अदला बदली कर लेते हैं। हरमाइनी ने रॉन का कौवा उठा लिया और उसकी जगह पर अपना मोटा मेंढक रख दिया। चुप्पो, कौवा अपनी पैनी चोंच खोलता और बंद करता रहा, लेकिन उसके भीतर से कोई आवाज़ नहीं आई। बहुत बढ़िया, मिस ग्रेंजर, प्रोफेसर फ्लिटविक ने चूं चूं करती आवाज़ में कहा, जिसे सुनकर हैरी, रॉन और हरमाइनी उछल पड़े। अब तुम कोशिश करो, मिस्टर वीज़ली। क्या? ओ ओ, ठीक है, रॉन ने घबरा कर कहा। और चुप्पो, उसने अपनी छड़ी मेंढक के इतने पास लाकर झटकी कि वह सीधे मेंढक की आँख में लगी। मेंढक कानफोड़ू आवाज़ में टर्राने लगा और डेस्क से कूद कर नीचे पहुँच गया। उनमें से किसी को भी इस बात पर हैरानी नहीं हुई कि हैरी और रॉन को होमवर्क के लिए मौन सम्मोहन का अतिरिक्त अभ्यास दिया गया। बाहर बारिश होने के कारण उन्हें ब्रेक में किसी क्लास के अंदर ही बैठने की इजाज़त मिल गई। उन्हें पहली मंजिल पर एक शोरगुल वाले और भीड़ भरे क्लासरूम में जगह मिली, जिसमें पीप सपनीले अंदाज में फानुस के पास तैर रहा था और बीच बीच में किसी के सिर के ऊपर स्याही की दवात उड़ेल रहा था। वे अभी बैठे ही थे कि तभी एंजेलिना गपशप करते विद्यार्थियों के समूह के बीच से जैसे तैसे उनके पास आई। मुझे इजाज़त मिल गई, उसने कहा, क्विडिच टीम दोबारा बनाने की। बहुत बढ़िया, रॉन और हैरी एक साथ बोले। हाँ, एंजेलिना ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं मैकगोनागल के पास गई थी और मुझे लगता है कि उन्होंने डम्बलडोर से सिफारिश की होगी, चाहे जो हो, अम्ब्रिज को हार माननी पड़ी। हाँ, तो मैं चाहती हूँ कि तुम लोग आज शाम को सात बजे पिच पर पहुँच जाओ। इतने समय का जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करनी पड़ेगी। तुम्हें पता है, हमारे पहले मैच में अब सिर्फ़ तीन हफ़्ते रह गए हैं। वह उनसे दूर चली गई। रास्ते में वह पीप्स की फेंकी स्याही की फुहार से बच गई, जो उसके बजाय पास खड़े फ़र्स्ट ईयर के एक विद्यार्थी पर पड़ी। रॉन की मुस्कुराहट थोड़ी फीकी पड़ गई जब उसने खिड़की के बाहर झांका, जो अब बारिश के कारण धुंधली हो गई थी। उम्मीद है कि शाम तक बारिश रुक जाएगी। तुम्हें क्या हुआ हरमाइनी? वह भी खिड़की के बाहर देख रही थी, लेकिन ऐसा नहीं लग रहा था कि वह कुछ देख रही थी। वह खोई खोई दिख रही थी और उसके चेहरे पर एक त्योरी थी। बस सोच रही थी, उसने कहा। वह अब भी बारिश में नहाई खिड़की की तरफ़ त्योरियाँ चढ़ाकर देखती रही। हैरी ने पूछा, सीरी स्नफल्स के बारे में? नहीं, उसके बारे में तो नहीं, हरमाइनी ने धीरे से कहा। बल्कि सोच रही थी, मुझे लगता है कि हम सही काम कर रहे हैं। मुझे लगता है, है ना? हैरी और रॉन ने एक दूसरे की तरफ़ देखा। रॉन बोला, तुमने बात कितनी अच्छी तरह से स्पष्ट कर दी। अगर तुम इतनी अच्छी तरह से नहीं समझाती तो हमें बहुत बुरा लगता। हरमाइनी ने उसे इस तरह देखा जैसे उसे अभी अभी यह एहसास हुआ हो कि वह वहाँ था। हरमाइनी अब पहले से ज़्यादा ऊँची आवाज़ में बोली, मैं तो बस सोच रही थी कि गुप्त कलाओं वाले समूह को शुरू करने का हम सही काम कर रहे हैं या नहीं। क्या? हैरी और रॉन ने एक साथ कहा। रॉन गुस्से से बोला, हरमाइनी, यह विचार तुम्हारा ही था। मैं जानती हूँ, हरमाइनी ने अपनी उंगलियाँ मोड़ते हुए कहा।
लेकिन स्नफल्स से बातें करने के बाद, हैरी बोला, लेकिन वह तो चाहता है कि हम यह काम करें। हाँ, हरमाइनी ने एक बार फिर खिड़की को घूरते हुए कहा। हाँ, इसी कारण तो मैं सोच रही हूँ कि शायद यह सही नहीं होगा। पीव्स पेट के बल ऊपर तैरने लगा। वह मटर के दाने फेंकने के लिए तैयार था। उन तीनों ने उसके जाने तक अपने बैग से अपना सर ढक लिया। हम इस बात को सीधा कर लेते हैं, हैरी ने गुस्से में कहा, जब उन्होंने अपने बैग दोबारा फर्श पर वापस रख दिए। सीरियस हमारी बात से सहमत है, इसलिए तुम्हें लगता है कि हमें यह काम नहीं करना चाहिए। हरमाइनी तनावग्रस्त और थोड़ी दुखी लग रही थी। अब अपने हाथों की तरफ़ घूरते हुए वह बोली, क्या तुम्हें सचमुच उसके निर्णय पर भरोसा है? हाँ, मुझे है, हैरी ने तत्काल कहा। उसने हमें हमेशा बहुत बढ़िया सलाह दी है। एक स्याही की फुहार उनके पास से उड़ते हुए गुजरी और केटी बेल के कान पर पड़ी। हरमाइनी ने केटी को उछलते हुए और पीव्स पर सामान फेंकते हुए देखा। कुछ पल बाद हरमाइनी दोबारा बोली और ऐसा लग रहा था जैसे वह अपने शब्दों को बहुत ध्यान से चुन रही थी। तुम्हें नहीं लगता कि जब से वह ग्रिमॉल्ड चौक में बंद है, तब से वह थोड़ा दुस्साहसी बन गया है? तुम्हें नहीं लगता कि वह एक तरह से हमारे माध्यम से जी रहा है? हैरी ने पलट कर पूछा। तुम्हारा क्या मतलब है, हमारे माध्यम से जी रहा है? मेरा मतलब है, देखो, मुझे लगता है कि उसे मंत्रालय के किसी व्यक्ति के नाक के नीचे खुफिया संस्था बनाना बहुत अच्छा लगता। मुझे लगता है कि वह इस बात पर बहुत कुंठित है कि वह जहाँ है वहाँ कितना कम कर सकता है। इसीलिए मुझे लगता है वह एक तरह से हमें उकसाना चाहता है। रॉन बहुत परेशान दिखने लगा। सीरियस सही है, उसने कहा। तुम भी मेरी मम्मी की तरह बातें कर रही हो। हरमाइनी ने अपना होठ काट लिया और जवाब नहीं दिया। जैसे ही घंटी बजी, पीव्स नीचे की तरफ़ उड़ता हुआ केटी के पास आया और उसके सिर पर स्याही की पूरी शीशी उड़ेल दी। दिन ढलने तक मौसम में कोई सुधार नहीं हुआ, इसलिए उस शाम को सात बजे जब हैरी और रॉन प्रैक्टिस के लिए क्विडिच पिच पर गए तो वे कुछ मिनट में ही पूरे भीग गए और उनके पैर गीली घास पर फिसलने लगे। आसमान गहरा भूरा था और चेंजिंग रूम की गर्मी तथा रोशनी में पहुँचना बहुत राहत भरा था। हालाँकि वे जानते थे कि यह राहत सिर्फ़ कुछ समय की ही है। उन्हें फ्रेड और जॉर्ज इस बात पर बहस करते मिले कि वे खेलने से बचने के लिए अपनी गोतामार टॉफ़ी का प्रयोग करें या ना करें। लेकिन मैं शर्त लगाता हूँ कि वह समझ जाएगी, फ्रेड ने अपने मुँह के कोने से कहा। काश मैंने कल उसके सामने वमनकारी टॉफ़ी खरीदने का प्रस्ताव नहीं रखा होता। हम ज्वर टॉफ़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं, जॉर्ज बुदबुदाया। इसे अब तक किसी ने नहीं देखा है। क्या यह काम करती है? रॉन ने उम्मीद से पूछा। छत पर बारिश की आवाज़ तेज हो गई और हवा इमारत के चारों तरफ़ गरजने लगी। हाँ, फ्रेड ने कहा, बुखार तेज़ी से चढ़ जाता है।
जॉर्ज ने कहा, लेकिन उसके साथ ही मवाद भरे बड़े बड़े फोड़े भी हो जाते हैं और हम अब तक यह पता नहीं लगा पाए हैं कि उनसे मुक्ति कैसे पाई जाए। रॉन ने अपने जुड़वा भाइयों को घूरते हुए कहा, मुझे तो कोई फोड़ा नहीं दिख रहा है। नहीं, तुम नहीं देख पाओगे, फ्रेड ने गंभीरता से कहा। वे ऐसी जगह पर हैं जो हम आमतौर पर लोगों को नहीं दिखाते हैं। लेकिन उनकी वजह से झाड़ू पर बैठना सचमुच दर्दनाक। ठीक है, सभी लोग सुनो, एंजेलिना ने कप्तान के ऑफ़िस से बाहर निकलते हुए ज़ोर से कहा। मैं जानती हूँ कि मौसम आदर्श नहीं है, लेकिन इस बात की संभावना है कि हम इसी तरह के मौसम में नागशक्ति के साथ खेलेंगे, इसलिए यह रणनीति बनाना अच्छा रहेगा कि हम ऐसे मौसम में किस तरह खेलेंगे। हैरी, जब हम उस तूफ़ान में मेहनत कश की टीम के साथ खेले थे तो तुमने अपने चश्मे के साथ कुछ किया था, है ना, जिससे बारिश उसे धुंधला नहीं कर पाई थी। हरमाइनी ने किया था, हैरी ने कहा। उसने अपनी छड़ी बाहर निकाली, अपने चश्मे को ठोका और कहा, अप्रभावित हो। एंजेलिना बोली, मुझे लगता है हम सभी को यह काम कर लेना चाहिए। अगर हम बारिश को चेहरे से दूर रख सके तो इससे हमें सचमुच देखने में मदद मिलेगी। सब एक साथ बोले, अप्रभावित हो। ठीक है, चलो चलते हैं। उन सभी ने अपनी अपनी छड़ी दुशाले के भीतरी जेब में रखी, झाड़ू कंधे पर रखी और एंजेलिना के पीछे पीछे चेंजिंग रूम से बाहर निकल गया। वे गहरे कीचड़ में छप छप करते हुए पिच के बीच तक पहुँचे। अप्रभावित तो सम्मोहन के बावजूद बहुत कम दिखाई दे रहा था। रोशनी तेज़ी से कम होती जा रही थी और बारिश के रेले जैसे मैदान की सफ़ाई कर रहे थे। एंजेलिना चिल्लाकर बोली, ठीक है, मेरी सीटी पर उड़ने लगना। हैरी ज़मीन पर पैर मारकर ऊपर उठा, जिससे चारों तरफ़ कीचड़ उड़ गया। ऊपर उठते समय हवा के कारण वह दिशा से थोड़ा भटक गया। उसे पता नहीं था कि इस मौसम में वह सुनहरी गेंद को कैसे देखेगा। उसे तो उस पहलवान को ही देखने में काफ़ी मुश्किल आ रही थी, जिससे वह प्रैक्टिस कर रहे थे। प्रैक्टिस शुरू होने के एक मिनट के भीतर ही उसके कारण वह गिरते गिरते बचा था और इसके लिए उसे स्लॉथ ग्रिप रोल का इस्तेमाल करना पड़ा था। दुर्भाग्य से एंजेलिना ये नहीं देख पाई। दरअसल ऐसा लग रहा था जैसे वह कुछ भी नहीं देख पा रही थी। उनमें से किसी को जरा भी अंदाज़ा नहीं था कि बाकी खिलाड़ी क्या कर रहे थे। हवा तेज हो रही थी। इतनी दूर होने के बावजूद हैरी को सुनाई दे रहा था कि बारिश झील पर मुक्के बरसा रही थी और सरसरा रही थी। एंजेलिना ने हार मानने से पहले एक घंटे तक उन्हें इस काम में जुटाए रखा। वह अपनी गीली और असंतुष्ट टीम को वापस चेंजिंग रूम में ले गई। उसने ज़ोर देकर कहा कि प्रैक्टिस में उनका समय बर्बाद नहीं हुआ था, हालाँकि उसकी आवाज़ में विश्वास की झलक नहीं थी। फ्रेड और जॉर्ज खास तौर पर चिड़चिड़े लग रहे थे। दोनों ही लंगड़ाकर चल रहे थे और हर कदम पर उनके चेहरे पर दर्द के भाव आ जाते थे। हैरी जब अपने बाल तौलिए से सुखा रहा था तो उसने धीमी आवाज़ में उनकी शिकायतें सुनी। फ्रेड खोखली आवाज़ में कह रहा था, मुझे लगता है कि मेरे कुछ फोड़े फूट गए हैं। जॉर्ज ने दांत भींच कर कहा, मेरे नहीं फूटे, वे तो बुरी तरह टीस मार रहे हैं, ज़्यादा बड़े भी लग रहे हैं। आउच! हैरी ने कहा। उसने तौलिए को चेहरे पर कसकर दबा लिया। उसकी आँखें दर्द के मारे बंद हो गई। उसके माथे के निशान में दोबारा दर्द होने लगा। कई सप्ताह बाद निशान में इतना तेज दर्द हुआ था। क्या हुआ? कई आवाजों ने पूछा। हैरी ने तौलिए के पीछे से चेहरा बाहर निकाला। चेंजिंग रूम धुंधला दिख रहा था क्योंकि वह चश्मा नहीं लगाए था, लेकिन इसके बावजूद वह देख सकता था कि हर चेहरा उसी की तरफ़ मुड़ा हुआ था। वह बुदबुदाया, कुछ नहीं, आँख में उंगली चली गई थी, बस इतनी सी बात थी। बहरहाल उसने रॉन की तरफ़ खास अंदाज में देखा। जब टीम के बाकी खिलाड़ी बाहर निकले तो वे दोनों पीछे रुके रहे। वे चोगों में लिपटे हुए थे और उन्होंने अपने हेड कान तक खींच रखे थे। जब एलिसिया दरवाजे से बाहर निकलकर ओझल हो गई तो रॉन ने पूछा, क्या हुआ? निशान फिर से दुखा क्या? हैरी ने सिर हिलाया। लेकिन दहशत में रॉन खिड़की तक गया और बारिश में बाहर घूरने लगा। वह वह इस समय तो हमारे आसपास नहीं हो सकता, है ना? नहीं, हैरी बुदबुदाया और बेंच पर लुढ़क कर अपना माथा मलने लगा। वह तो शायद मीलों दूर होगा। निशान इसलिए दुखा था क्योंकि वह नाराज़ है। हैरी यह नहीं कहना चाहता था और ये शब्द सुनकर उसे ऐसा लगा जैसे कोई अजनबी उन्हें बोल रहा हो। बहरहाल वह तत्काल समझ गया कि यह सच था। वह नहीं जानता था कि उसे यह बात कैसे मालूम थी, लेकिन उसे मालूम थी। वोल्डेमॉर्ट बहुत गुस्से में था, चाहे वह जहाँ भी हो, चाहे वह जो भी कर रहा हो। क्या तुम्हें वह दिखा? रॉन ने दहशत में दिखते हुए पूछा। क्या तुम्हें कोई सपना या झलक दिखी? हैरी बिल्कुल खामोश बैठकर अपने पैरों को एकटक देखता रहा। वह दर्द के बाद अपने दिमाग और याददाश्त को आराम देता रहा। बहुत से आकारों की परछाई, आवाजों की उथल पुथल। उसने कहा, वह कोई काम करवाना चाहता है और यह तेज़ी से नहीं हो रहा है। एक बार फिर उसे अपने मुँह से ये शब्द सुनकर हैरानी हुई, लेकिन उसे यकीन था कि वे सच थे। रॉन ने पूछा, लेकिन तुम ये बात कैसे जानते हो? हैरी ने अपना सिर हिलाया और अपनी आँखों पर हाथ रखकर दबाने लगा। उनमें से छोटे छोटे सितारे निकलने लगे। उसे महसूस हुआ कि रॉन बेंच पर उसके पास बैठ गया है और वह जानता था कि रॉन उसे घूर रहा होगा। क्या ये वैसा ही था जैसा पिछली बार हुआ था? रॉन ने धीमी आवाज़ में पूछा। जब तुम्हारा निशान अम्ब्रिज के ऑफ़िस में दुखा था, उस वक्त तुम जानते हो कौन नाराज़ था? हैरी ने अपना सिर हिलाया। तो फिर क्या था? हैरी उस घटना को याद कर रहा था। वह अम्ब्रिज के चेहरे की तरफ़ देख रहा था। उसके निशान में दर्द हुआ था और उसे अपने पेट में एक अजीब सी हलचल महसूस हुई थी, एक अजीब सी भावना, खुशी की भावना। लेकिन ज़ाहिर है तब उसे वह समझ नहीं पाया था, क्योंकि वह बहुत दुखी था। उसने कहा, पिछली बार निशान में दर्द इसलिए हुआ था क्योंकि वह खुश था, सचमुच खुश था। उसे लग रहा था कोई अच्छी चीज़ होने वाली है और हमारे हॉगवर्ट्स लौटने से पहले वाली रात को उसने उस पल के बारे में सोचा जब ग्रिमॉल्ड चौक में उसके और रॉन के बेडरूम में उसके माथे का निशान दुखा था। वह नाराज़ था, उसने रॉन की तरफ़ देखा जो मुँह फाड़कर उसे देख रहा था। रॉन हैरानी से बोला, दोस्त, तुम तो ट्रिलोनी की छुट्टी कर सकते हो। हैरी बोला, मैं भविष्यवाणियाँ नहीं कर रहा हूँ। नहीं, तुम दरअसल कुछ और कर रहे हो, रॉन बोला। वह डरा हुआ और प्रभावित दोनों था। हैरी, तुम तुम जानते हो कौन के दिमाग की बातें पढ़ रहे हो? नहीं, हैरी ने अपना सिर हिलाते हुए कहा, मुझे लगता है कि मैं सिर्फ़ उसके मूड का अंदाज़ा लगा सकता हूँ। मुझे तो बस उसके मूड की झलक मिल रही है। डम्बलडोर ने कहा था कि पिछले साल इसी तरह का कुछ हो रहा था। उन्होंने कहा था कि जब वोल्डेमॉर्ट मेरे पास होता था या जब वह नफरत महसूस करता था तो मुझे पता चल जाता था। अब मैं उसकी खुशी भी महसूस करने लगा हूँ। थोड़ी देर खामोशी छाई रही। हवा और बारिश के थपेड़े इमारत पर तेज प्रहार कर रहे थे। रॉन बोला, तुम्हें किसी न किसी को तो बताना ही चाहिए। मैंने पिछली बार सीरियस को बताया था तो इस बार भी बता दो। नहीं कर सकता, हैरी ने उदासी से कहा। भूल गए क्या? अम्ब्रिज उल्लुओं और अंगीठियों पर नज़र रख रही है। तो फिर डम्बलडोर को? मैंने तुम्हें अभी अभी बताया ना, डम्बलडोर ये बात पहले से ही जानते हैं, हैरी ने रूखेपन से कहा और उठकर खड़ा हो गया। उसने खूंटी से अपना चोगा उतारा और उसने अपने ऊपर डाल दिया। उन्हें दोबारा बताने में कोई तुक नहीं है। रॉन ने अपना चोगा बांधते समय हैरी को विचार पूर्वक देखा। उसने कहा, वैसे डम्बलडोर जानना चाहेंगे। हैरी ने कंधे उचका दिए। चलो, हमें अभी मौन सम्मोहन का अभ्यास करना है। वे तेज़ी से अंधेरे मैदान में चलने लगे। कीचड़ भरी घास पर वे फिसलते हुए और लंगड़ाते हुए जा रहे थे। खामोशी में हैरी सोच विचार में डूबा हुआ था। वोल्डेमॉर्ट ऐसा क्या चाहता था जो तेज़ी से नहीं हो रहा था? उसके दूसरे इरादे भी हैं। ऐसे इरादे जिन पर वह बहुत गोपनीय तरीके से अमल कर सकता है। ऐसी चीज़ जिसे वह सिर्फ़ चोरी से हासिल कर सकता है, जैसे कोई हथियार। एक ऐसी चीज़ जो पिछली बार उसके पास नहीं थी। हैरी ने कई हफ्तों से इन शब्दों के बारे में नहीं सोचा था। वह हॉगवर्ट्स में होने वाली घटनाओं में इतना डूबा हुआ था, अम्ब्रिज के साथ लगातार हो रहे युद्ध को लड़ने में इतना व्यस्त था, मंत्रालय के हस्तक्षेप के अन्याय से इतना क्षुब्ध था, लेकिन अब वे शब्द उसे याद आ गए और वह सोचने लगा, वोल्डेमॉर्ट का गुस्सा समझ में आता है अगर वह हथियार तक नहीं पहुँच पा रहा हो, चाहे वह हथियार जो भी हो। क्या Mayapanchi के समूह ने उसके इरादों को नाकाम कर दिया है और उसे हथियार हासिल करने से रोक दिया है? उस हथियार को कहाँ रखा गया था? वह इस समय किसके पास था? मिम्बुलस मिल्बर्टोनिया, रॉन ने कहा, जिससे हैरी तत्काल होश में आ गया और तस्वीर के छेद में से निकलकर हॉल में पहुँच गया। ऐसा लग रहा था कि हरमाइनी जल्दी सोने चली गई थी। क्रुकशैंक्स पास की एक कुर्सी पर दुबकी पड़ी थी और आग के पास टेबल पर घरेलू जिन्नों के बहुत से हैट रखे थे, जिन्हें स्पष्ट रूप से हरमाइनी ने बुना था। हैरी इस बात के लिए कृतज्ञ था कि वह आसपास नहीं थी, क्योंकि वह माथे के दर्द के बारे में उसे नहीं बताना चाहता था।
उसे डर था कि वह भी डम्बलडोर के पास जाने की सलाह देगी। रॉन उसकी तरफ़ चिंता भरी निगाहों से देखता रहा, लेकिन हैरी ने सम्मोहन विषय की अपनी पुस्तकें निकाली और निबंध पूरा करने में जुट गया। हालाँकि वह सिर्फ़ ध्यान केंद्रित करने का नाटक कर रहा था और जब रॉन ने कहा कि वह सोने जा रहा है, तब तक वह बहुत कम लिख पाया था। आधी रात आई और गुजर गई, लेकिन हैरी एक पैराग्राफ को ही बार बार पढ़ रहा था। इसमें स्कर्वी ग्रास, लवेज और स्नीज वर्ड के प्रयोग के बारे में बताया गया था। हालाँकि हैरी बार बार पढ़ रहा था, लेकिन उसे कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा था। ये पौधे मस्तिष्क के उत्तेजन में सबसे ज़्यादा प्रभावी होते हैं, इसलिए इनका इस्तेमाल दुविधा और चकरघन्नी काढ़ों में किया जा सकता है, जहाँ जादूगर उतावलापन और दुस्साहस उत्पन्न करना चाहते हों। हरमाइनी ने कहा था कि ग्रिमौल्ड चौक में रहते रहते सीरियस दुस्साहसी हो गया था। मस्तिष्क के उत्तेजन में सबसे ज़्यादा प्रभावी होते हैं, इसलिए इनका अगर दैनिक जादूगर को पता चल गया कि वह वोल्डेमॉर्ट के मूड को महसूस कर रहा था तो दैनिक जादूगर वाले सोचेंगे कि उसका दिमाग उत्तेजित हो गया है, इसलिए इनका इस्तेमाल दुविधा और चकरघन्नी काढ़ों में किया जा सकता है। दुविधा बिल्कुल सही शब्द था। वह यह बात क्यों जानता था कि वोल्डेमॉर्ट कैसा महसूस कर रहा था? उन दोनों के बीच में एक ऐसा अजीबो-गरीब संबंध था जिसे डम्बलडोर भी कभी संतोषजनक ढंग से नहीं समझ पाए थे। उत्पन्न करना चाहता हो, हैरी सोना चाहता था। उतावलापन। आग के सामने रखी कुर्सी पर गर्मी और आराम था, जबकि बारिश अब भी खिड़की पर ज़ोर ज़ोर से पड़ रही थी। क्रुकशैंक्स पसर कर म्याऊं कर रही थी और लकड़ियाँ तड़क रही थी। हैरी की ढीली पकड़ से किताब फिसल गई और हल्की सी धम्म के साथ कालीन पर गिर गई। उसका सिर एक तरफ़ को लटक गया। एक बार फिर खिड़की विहीन गलियारे में वो चल रहा था और उसके पदचाप खामोशी में गूंज रही थी। जैसे ही गलियारे के आखिर में दरवाज़ा नज़र आया, उसका दिल रोमांच से धड़कने लगा। काश वह इसे खोल सकता, इसके पार जा सकता। उसने अपना हाथ बढ़ाया। उसकी उंगलियाँ सिर्फ़ कुछ इंच दूर थी। Harry Potter sir! वह चौंक कर जाग गया। हॉल में मोमबत्तियाँ अब बुझ चुकी थी, लेकिन कोई चीज़ पास ही में हिलती हुई नज़र आ रही थी। कौन है? हैरी ने अपनी कुर्सी पर सीधे बैठते हुए पूछा। आग अब लगभग बुझ चुकी थी और हॉल में बहुत अंधेरा था। एक चिचियाती आवाज़ आई, डॉबी आपका उल्लू लेके आया है सर। डॉबी? हैरी ने भारीपन से कहा और अंधेरे में आवाज़ के स्रोत की तलाश की। डॉबी नाम का घरेलू जिन उस टेबल के पास खड़ा था जिस पर हरमाइनी ने आधा दर्जन बुने हुए हैट छोड़े थे। उसके बड़े नुकीले कान बहुत सारे हैट्स के नीचे से झाँक रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे उसने हरमाइनी के अब तक बुने हुए सारे हैट्स पहन रखे थे। एक के ऊपर एक हैट पहनने के कारण उसका सिर दो तीन फुट ऊँचा दिख रहा था और सबसे ऊपर वाले हैट पर हेडविग बैठी हुई थी। वह शांति से आवाज़ निकाल रही थी और साफ़ नज़र आ रहा था कि वह ठीक हो चुकी थी। Harry Potter के उल्लू को लौटाने के लिए डॉबी खुशी खुशी तैयार हो गया, घरेलू जिन ने कहा और उसके चेहरे पर प्रशंसा का भाव था।
प्रोफेसर ग्रबली प्लैंक कहती हैं कि अब वह बिल्कुल ठीक है, सर। उसने बहुत झुक कर सलाम किया, जिससे उसकी पेंसिल जैसी नाक कालीन की छनी हुई सतह को छूने लगी। हेडविग ने गुस्से भरी आवाज़ निकाली और फड़फड़ाती हुई हैरी की कुर्सी के हत्थे पर आ गई। शुक्रिया, डॉबी, हैरी ने हेडविग का सिर सहलाते हुए कहा। वह तेज़ी से पलकें झपका रहा था और सपने वाले दरवाजे की छवि से छुटकारा पाने की कोशिश कर रहा था। यह बहुत साफ़ था। डॉबी को ज़्यादा गौर से देखने पर उसने पाया कि घरेलू जिन्न ने बहुत सारे स्कार्फ और अनगिनत मोजे भी पहने हुए थे, जिस कारण उसके पैर शरीर के हिसाब से बहुत मोटे दिख रहे थे। और क्या तुम हरमाइनी के रखे हुए सारे कपड़े ले लेते हो? डॉबी ने खुशी से कहा। ओ नहीं सर, डॉबी विंकी के लिए भी कुछ ले लेता है सर, हैरी ने पूछा। अच्छा, विंकी कैसी है? डॉबी के कान थोड़े लटक गए। विंकी अब भी बहुत पीती है सर, उसने दुख से कहा। उसकी टेनिस की गेंद जैसी बड़ी बड़ी गोल हरी आँखें नीचे झुकी हुई थी। वह कपड़े नहीं चाहती है Harry Potter, ना ही बाकी घरेलू जिन्न चाहते हैं। उनमें से कोई भी अब गरुड़द्वार टावर की सफ़ाई नहीं करता है, क्योंकि यहाँ हर जगह हैट और मोजे छिपे रहते हैं। उन्हें यह बहुत अपमानजनक लगता है सर। डॉबी सारा काम खुद करता है सर, लेकिन डॉबी को कोई दिक्कत नहीं है सर, क्योंकि उसे हमेशा Harry Potter से मिलने की उम्मीद रहती है और आज रात को सर डॉबी की इच्छा पूरी हो गई। डॉबी ने एक बार फिर बहुत झुककर सलाम किया। लेकिन Harry Potter खुश नहीं दिख रहा है, डॉबी ने आगे कहा। सीधे तनकर खड़ा हुआ और कातरता से हैरी की तरफ़ देखने लगा। डॉबी ने Harry Potter को नींद में बड़बड़ाते सुना था। क्या Harry Potter बुरे सपने देख रहा था? ज़्यादा बुरे नहीं, हैरी ने जम्हाई लेते हुए और आँखें मलते हुए कहा, मुझे इससे भी बुरे सपने आ चुके हैं। घरेलू जिन ने अपनी बड़ी बड़ी गोल आँखों से हैरी को गौर से देखा। फिर उसने अपने कान लटकाकर बहुत गंभीरता से कहा, डॉबी चाहता है कि वह Harry Potter की मदद करे, क्योंकि Harry Potter ने डॉबी को आज़ाद किया था और डॉबी अब बहुत बहुत खुश है। हैरी मुस्कुराया। डॉबी, तुम मेरी मदद नहीं कर सकते, लेकिन पूछने के लिए धन्यवाद। वह झुका और उसने काढ़े की किताब उठा ली। अब उसे निबंध को पूरा करने की कोशिश कल करनी पड़ेगी। उसने किताब बंद कर दी। ऐसा करते समय आग की हल्की रोशनी में उसके हाथ के पीछे के सफ़ेद निशान दिख गए। अम्ब्रिज के साथ उसकी सजा का परिणाम। हैरी ने धीरे से कहा, एक मिनट रुको, तुम मेरा एक काम कर सकते हो डॉबी। घरेलू जिन ने मुस्कुराते हुए चारों तरफ़ देखा। कहकर तो देखिए Harry Potter सर। मुझे एक ऐसी जगह खोजनी है जहाँ 28 लोग एक साथ गुप्त कलाओं से रक्षा की प्रैक्टिस कर सके और कोई टीचर उन्हें पकड़ भी ना पाए। खास तौर पर हैरी ने किताब पर अपना हाथ भींच लिया, जिससे सफ़ेद निशान चमकने लगा। प्रोफेसर अम्ब्रिज। उसे उम्मीद थी कि घरेलू जिन की मुस्कान गायब हो जाएगी और उसके कान लटक जाएँगे। उसे उम्मीद थी कि वह यह कहेगा कि यह असंभव था या फिर वह ऐसी जगह खोजने की कोशिश करेगा। हैरी को डॉबी से मदद की ज़्यादा उम्मीद नहीं थी। उसे यह उम्मीद तो कतई नहीं थी कि डॉबी थोड़ा उछलेगा, अपने कान खुशी से फड़फड़ाएगा और ताली बजा देगा।
डॉबी इसके लिए आदर्श जगह जानता है, सर, उसने खुशी से चहकते हुए कहा। जब डॉबी हॉगवर्ट्स आया था, सर तो दूसरे घरेलू जिनसे उसने इसके बारे में सुना है, इसे हम आना जाना कक्ष कहते हैं, सर, या फिर आवश्यकता कक्ष। क्यों? हैरी ने जिज्ञासा से कहा। डॉबी गंभीरता से बोला, क्योंकि यह एक ऐसा कमरा है जिसमें कोई व्यक्ति तभी दाखिल हो सकता है जब उसे इसकी सच्ची जरूरत हो। कई बार यह वहाँ प्रकट होता है और कई बार नहीं होता है, लेकिन जब यह प्रकट होता है तो यह हमेशा खोजने वाले की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए तैयार रहता है। डॉबी इसका इस्तेमाल कर चुका है, सर, घरेलू जिन ने कहा। उसने अपनी आवाज़ नीचे कर ली और अपराधी दिखने लगा। जब विंकी बहुत पी लेती थी तो डॉबी उसे आवश्यकता कक्ष में छिपा देता था। वहाँ पर डॉबी को बटर बियर का नशा उतारने वाले काढ़े रखे मिले और घरेलू जिन के आकार का बढ़िया बिस्तर तैयार मिला, जिस पर वह सो सकती थी, सर। और डॉबी जानता है कि मिस्टर फिल्च की सफ़ाई की सामग्री जब खत्म होने लगती है तो उन्हें वहाँ पर सामान मिल जाता है, सर। और अगर किसी को बाथरूम की जरूरत हो, हैरी ने कहा। उसे अचानक याद आया कि डम्बलडोर ने पिछले क्रिसमस पर यूल बॉल में क्या कहा था। क्या ये कमरा चैम्बर पॉट से भर सकता है? डॉबी को लगता है कि ऐसा हो सकता है, सर, डॉबी ने गंभीरता से फिर सिर हिलाते हुए कहा। यह बहुत अद्भुत कमरा है, सर, हैरी अपनी कुर्सी पर थोड़ा तन कर बैठते हुए बोला। इसके बारे में कितने लोग जानते हैं? बहुत कम, सर। ज्यादातर लोग इसे सहयोग से पाते हैं जब उन्हें इसकी जरूरत होती है, सर। लेकिन अक्सर वे इसे दोबारा नहीं खोज पाते हैं क्योंकि वह ये नहीं जानते कि यह हमेशा मौजूद रहता है और बुलाए जाने का इंतजार करता है, सर। यह बहुत बढ़िया लगता है, हैरी ने कहा और उसका दिल सरपट भागने लगा। यह आदर्श लगता है, डॉबी। तुम मुझे यह कमरा कब दिखा सकते हो? कभी भी, Harry Potter सर, डॉबी ने कहा और हैरी के उत्साह को देखकर खुश दिखने लगा। अगर आप चाहें तो अभी चल सकते हैं। एक पल के लिए तो हैरी डॉबी के साथ जाने के लिए ललचाया। वह अपनी कुर्सी से आधा उतर भी गया। वह तेजी से ऊपर जाकर अपना दृश्य चोगा लाना चाहता था, लेकिन तभी हरमाइनी जैसी एक आवाज उसके कान में फुसफुसाई, दुस्साहसी। आखिर बहुत देर हो चुकी थी। वह थक चुका था और उसे स्नेप का निबंध पूरा करना था। आज रात को नहीं, डॉबी, हैरी ने अनिच्छा से कहा और दोबारा अपनी कुर्सी में धंस गया। यह सचमुच महत्वपूर्ण है। मैं इसे हवा में नहीं उड़ाना चाहता हूँ। इसके लिए सही योजना बनानी होगी। सुनो, क्या तुम मुझे पूरी बात बता सकते हो कि यह आवश्यकता कक्ष क्या है और उसमें कैसे पहुँचा जा सकता है? जब वे जड़ी बूटी विज्ञान के दो पीरियड में पढ़ने के लिए जाने लगे तो उन्हें छप छप करके बाण भरी क्यारियों से गुजरना पड़ा। उनके चारों तरफ उनके दुशाले हवा में लहरा रहे थे। ग्रीन हाउस की छत पर पानी की बूंदें ओलों की तरह इतनी जोर से गिर रही थीं कि क्लास में उन्हें प्रोफेसर स्प्राउट की बातें सुनाई नहीं दे रही थी। जादुई प्राणियों की देखभाल की क्लास को तूफान वाले मैदान से हटाकर ग्राउंड फ्लोर के एक खाली क्लासरूम में लगाया गया।
उन्हें गहरी राहत मिली जब एंजेलिना ने लंच के दौरान अपनी टीम के सभी खिलाड़ियों को बताया कि क्विडिच प्रैक्टिस रद्द कर दी गई है। जब एंजेलिना ने उसे बताया तो हैरी धीरे से बोला, यह अच्छा रहा, क्योंकि हमें सुरक्षा मीटिंग के लिए जगह मिल गई है। आज रात को आठ बजे सातवीं मंजिल पर पगले बारनाबस की दीवार दरी के सामने, जिसमें दैत्य बारनाबस को पीट रहा है। क्या तुम केटी और एलिसिया को बता दोगी? वह थोड़ी हैरान दिखी, लेकिन उसने बाकी विद्यार्थियों को बताने का वादा कर लिया। हैरी भुखमरों की तरह सॉसेज खाने लगा। कद्दू के जूस का प्याला उठाते वक्त उसने देखा कि हरमाइनी उसे देख रही थी। क्या है? उसने भारी आवाज़ में पूछा। देखो, बात सिर्फ़ इतनी है कि डॉबी की योजनाएँ कभी सुरक्षित नहीं रहती हैं। क्या तुम वह घटना भूल गए जब उसके कारण तुम्हारे हाथ की सारी हड्डियाँ गायब हो गई थी? यह कमरा डॉबी का कोई पागलपन भरा विचार नहीं है। डम्बलडोर भी इसके बारे में जानते हैं। उन्होंने यूल बॉल में मुझसे इसका ज़िक्र किया था। हरमाइनी के माथे के बल साफ़ हो गए। डम्बलडोर ने तुम्हें इसके बारे में बताया था? हैरी ने कंधे उचकाते हुए कहा। बातों बातों में ज़िक्र किया था। ओह, अच्छी बात है, तब तो सब कुछ ठीक है, हरमाइनी ने तेज़ी से कहा और इसके बाद कोई आपत्ति नहीं उठाई। रॉन के साथ दोनों ने अपना ज़्यादातर वक्त उन विद्यार्थियों को खोजने में बिताया जिन्होंने हॉग्सहेड में सूची पर साइन किए थे। उन्होंने उन सबको बताया कि शाम को कहाँ मिलना है। हैरी को इस बात पर थोड़ी निराशा हुई कि चो चैंग और उसकी सहेली को जिनी ने खोजा। बहरहाल डिनर के बाद तक उसे भरोसा हो चुका था कि यह खबर उन सभी 25 विद्यार्थियों तक पहुँच चुकी थी जो हॉग्सहेड में शामिल हुए थे। साढ़े सात बजे हैरी, रॉन और हरमाइनी गरुड़ के हॉल से बाहर निकले। हैरी अपने हाथ में एक पुराना चरम पत्र पकड़े था। फिफ्थ ईयर के विद्यार्थियों को रात नौ बजे तक गलियारे में बाहर रहने की इजाज़त थी, लेकिन सातवीं मंजिल की तरफ़ जाते समय पूरे रास्ते वे तीनों घबरा कर चारों तरफ़ देखते रहे। जरा ठहरो, हैरी ने चेतावनी दी और आखिरी सीढ़ी पर चरम पत्र को खोल लिया, जिसे छड़ी से ठोककर वह बुदबुदाया। मैं कसम खाता हूँ कि मैं जो भी कहूँगा झूठ कहूँगा और झूठ के सिवाय कुछ नहीं कहूँगा। चरम पत्र की खाली सतह पर हॉगवर्ट्स का नक्शा प्रकट हो गया। उसमें छोटे छोटे काले बिंदु थे जो हिल रहे थे। इन बिंदुओं के पास नाम के लेबल लगे थे, जिनसे पता चलता था कि कौन वहाँ पर था। फिल्च दूसरी मंजिल पर है, हैरी ने नक्शे को अपनी आँखों के पास लाते हुए कहा, और मिसेस नॉरिस चौथी मंजिल पर। और अम्ब्रिज? हरमाइनी ने चिंता भरी आवाज़ में पूछा। अपने ऑफ़िस में, हैरी ने इशारा करते हुए कहा। अच्छा तो अब चलते हैं। वे जल्दी जल्दी गलियारे से होते हुए उस जगह की तरफ़ चल दिए, जिसका वर्णन डॉबी ने हैरी से किया था। यह एक खाली दीवार थी, जिसके सामने वाली दीवार पर दीवार दरी लगी थी। इस दीवार दरी में पागल बरनाबस दैत्यों को बैलें सिखाने की मूर्खतापूर्ण कोशिश कर रहा था। ठीक है, हैरी ने धीरे से कहा, जब एक दीमक खाया दैत्य उनकी आँखों के सामने अपने बैले टीचर को लगातार मुदगर मारते मारते ठहर गया।
डॉबी ने कहा था कि दीवार के इस हिस्से के सामने तीन बार गुजरना और उस चीज़ पर ध्यान केंद्रित करना जिसकी हमें ज़रूरत है। उन्होंने ऐसा ही किया। वे उस जगह के सामने से तेज़ी से पलटे, जो दीवार के खाली हिस्से के ठीक सामने थी। फिर दूसरी तरफ़ जाकर वे एक आदमकद गुलदान के पास से मुड़ गए। रॉन ने अपनी आँखें एकाग्रता में सिकोड़ ली थी। हरमाइनी धीरे धीरे कुछ फुसफुसा रही थी। हैरी की मुट्ठी बंधी हुई थी और वह अपने सामने एक टक देख रहा था। उसने सोचा, हमें मुकाबला करना सीखने के लिए किसी जगह की ज़रूरत है। हमें प्रैक्टिस के लिए कोई जगह उपलब्ध करा दो, जहाँ कोई हमें न खोज सके। जब वे तीसरा चक्कर लगाने के बाद लौटे तो हरमाइनी तीखी आवाज़ में बोली, हैरी! दीवार में एक बहुत ही चमकदार दरवाज़ा प्रकट हो गया था। रॉन गौर से उसे घूर रहा था। हैरी ने आगे बढ़कर पीतल का हैंडल घुमाया और दरवाज़ा खोल दिया। वह एक बड़े कमरे में पहुँच गया था, जिसमें मशालें जल रही थी, जैसे आठ मंजिल नीचे के तहखाने में जलती थी। दीवारों पर किताबें रखने के लकड़ी के शेल्फ कतार में लगे थे और कुर्सियों की जगह फर्श पर रेशम के बड़े कुशन बिछे थे। कमरे की दूसरी ओर शेल्फों पर बहुत से यंत्र रखे थे, जैसे मुखबिर यंत्र, गोपन संवेदक और एक बड़ा सा चटका हुआ शत्रु दर्पण, जिसके बारे में हैरी को यकीन था कि वह पिछले साल नकली मूडी के ऑफ़िस में लटका रहता था। वे स्तब्धीकरण मंत्र की प्रैक्टिस करते समय काम आएँगे, रॉन ने अपने पैर से एक कुशन को कुरेदते हुए उत्साह से कहा। और इन किताबों की तरफ़ तो देखो, हरमाइनी ने रोमांच से कहा और चमड़े की जिल्द वाली किताबों पर उंगली फेरी। The compendium of common curses and their counteraction, the dark arts outsmarted, self defensive spell work. वाह! उसने चमकते चेहरे से हैरी की तरफ़ देखा और हैरी को महसूस हो गया कि सैकड़ों किताबों की मौजूदगी ने आखिरकार हरमाइनी को यकीन दिला दिया था कि वे जो कर रहे थे वह सही था। हैरी, यह तो अद्भुत है। हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वे सब यहाँ पर हैं। और बिना देर किए उसने शेल्फ से जिंक्सेस फॉर द जिंक्स्ड पुस्तक निकाली और सबसे करीबी कुशन पर बैठकर उसे पढ़ने लगी। दरवाजे पर धीमे से दस्तक हुई। हैरी ने घूम कर देखा। जिनी, नेविल, लेवेंडर, पार्वती और डीन आ गए थे। वाह, डीन ने चारों तरफ़ घूर कर प्रभावित होते हुए कहा। यह जगह कौन सी है? हैरी समझाने लगा, लेकिन उसकी बात पूरी होने से पहले ही और लोग आ गए, जिस वजह से उसे दोबारा शुरू करना पड़ा। आठ बजे तक हर कुशन भर चुका था। हैरी दरवाजे तक गया और ताले में से झाँक रही चाबी को तेज़ी से घुमा दिया। हर विद्यार्थी खामोश होकर उसकी तरफ़ देखने लगा। हरमाइनी ने सावधानी से जिंक्सेस फॉर द जिंक्स्ड के पन्नों पर मार्कर लगाया और पुस्तक एक तरफ़ रख दी। अच्छी बात है, हैरी ने थोड़ी घबराई आवाज़ में कहा। हमने प्रैक्टिस करने के लिए यह जगह चुनी है और ज़ाहिर है कि तुम लोगों को और यह अच्छी लगी है। यह बहुत अच्छी है, चो ने कहा और कई लोगों ने सुझाव पर सहमति जताई। यह अजीब है, फ्रेड ने चारों तरफ़ त्योरियाँ चढ़ाकर कहा। हम एक बार फिल्च से बचने के लिए यहाँ छिपे थे, याद है जॉर्ज? लेकिन तब यह झाड़ू की अलमारी थी।
हैरी, ये क्या है? डीन ने कमरे के पीछे से मुखबिर यंत्र और शत्रु दर्पण की तरफ़ इशारा करते हुए पूछा। शैतानी सूचक यंत्र, हैरी ने कहा और कुशनों के बीच से होते हुए उस तरफ़ पहुँचा। जब शैतानी जादूगर या दुश्मन आसपास होते हैं तो ये बता देते हैं, लेकिन इस पर ज़्यादा भरोसा करना ठीक नहीं है, इन्हें चकमा दिया जा सकता है। वह एक पल के लिए चटके हुए शत्रु दर्पण में देखने लगा। उसके भीतर छायादार आकृतियाँ घूम रही थी, लेकिन कोई पहचान में नहीं आ रही थी। उसने उसकी तरफ़ पीठ कर ली। देखो, मैं सोच रहा था कि हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए और और उसने देखा कि एक हाथ उठा हुआ था। क्या है हरमाइनी? हरमाइनी ने कहा, मुझे लगता है कि हमें लीडर चुन लेना चाहिए। लीडर तो हैरी है, चो ने तत्काल कहा और हरमाइनी की तरफ़ ऐसे देखा जैसे वह पगला गई हो। हैरी के पेट में एक बार फिर उथल पुथल मचने लगी। हाँ, लेकिन मुझे लगता है कि हमें इस पर औपचारिक वोटिंग करा लेनी चाहिए, हरमाइनी ने बिना विचलित हुए कहा। इससे ये आधिकारिक बन जाएगा और हैरी को नेतृत्व करने की शक्ति मिल जाएगी। इसीलिए वे सब विद्यार्थी हाथ उठाएँ जो सोचते हैं कि हैरी हमारा लीडर होना चाहिए। सभी ने अपने हाथ उठा दिए, जकारिया स्मिथ ने भी, हालाँकि उसने ऐसा बहुत बेदिली से किया। और ठीक है, धन्यवाद, हैरी ने कहा, जिसे महसूस हो रहा था कि उसका चेहरा जल रहा था। और क्या है हरमाइनी? हरमाइनी ने अपने हाथ को हवा में रखते हुए उत्साह से कहा, मुझे यह भी लगता है कि हमारा कोई नाम होना चाहिए, इससे टीम भावना और एकता बढ़ती है। क्या तुम लोगों को ऐसा नहीं लगता? एंजेलिना ने आशा भरे स्वर में कहा। इसका नाम अम्ब्रिज विरोधी समूह रख लें, फ्रेड ने सुझाव दिया, या जादू मंत्रालय मूर्ख है समूह। मैं सोच रही थी, हरमाइनी ने फ्रेड की तरफ़ त्योरियाँ चढ़ाकर कहा, कि हमें ऐसा नाम चुनना चाहिए जिससे किसी को हमारे इरादे पता ना चले, ताकि हम मीटिंग्स के बाहर भी सुरक्षित तरीके से इसका ज़िक्र कर सके। जो ने कहा, डिफेंस एसोसिएशन, संक्षेप में डीए, इससे किसी को पता नहीं चलेगा कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं। हाँ, डीए अच्छा रहेगा, जिनी ने कहा। बस इसका पूरा नाम डम्बलडोर्स आर्मी रख लेते हैं, क्योंकि यह मंत्रालय का सबसे बुरा डर है, है ना? यह सुनकर काफी बुदबुदाहटें हुई और हँसी की आवाजें सुनाई दी। सभी लोग डीए के पक्ष में हैं? हरमाइनी ने पूछा और अपने कुशन पर घुटनों के बल बैठकर हाथ गिनने लगी। यह प्रस्ताव बहुमत से पारित हो गया। उसने उस चरम पत्र को दीवार से टिकाया जिस पर उन सभी के साइन थे और उसके ऊपर बड़े बड़े अक्षरों में लिख दिया, डम्बलडोर की सेना। हरमाइनी के दोबारा बैठने पर हैरी बोला, ठीक है, तो अब हम प्रैक्टिस शुरू करें। मैं सोच रहा हूँ कि सबसे पहले निरस्त्रीकरण मंत्र का अभ्यास कर लें, निरस्त्र करने वाला मंत्र। मैं जानता हूँ कि यह बहुत शुरुआती मंत्र है, लेकिन मेरे हिसाब से यह बहुत उपयोगी है।
ओह, प्लीज़, जकारिया स्मिथ ने अपनी आँखें घुमाते हुए और अपने हाथ बांधते हुए कहा, मुझे नहीं लगता कि निरस्त्रीकरण मंत्र तुम जानते हो कौन के खिलाफ हमारी मदद करेगा। तुम्हें क्या लगता है? मैंने इसका इस्तेमाल उसके खिलाफ किया है, हैरी ने धीरे से कहा। इसने जून में मेरी जान बचाई थी। स्मिथ ने मूर्खतापूर्ण तरीके से अपना मुँह खोला। बाकी लोग बिल्कुल खामोश थे। हैरी बोला, लेकिन अगर तुम्हें लगता है कि इसे सीखना तुम्हारी शान के खिलाफ है तो तुम जा सकते हो। स्मिथ हिला तक नहीं, ना ही कोई और हिला। हैरी का मुँह थोड़ा ज़्यादा सूख गया, क्योंकि सभी की आँखें उस पर टिकी हुई थी। वह बोला अच्छा तो मुझे लगता है हम सभी को जोड़ियाँ बनाकर प्रैक्टिस करनी चाहिए। निर्देश देना बहुत अजीब लग रहा था, लेकिन इससे भी ज़्यादा अजीब यह लग रहा था कि उनका पालन हो रहा था। सभी तत्काल खड़े हो गए और जोड़ियाँ बनाने लगे। जैसा अनुमान लगाया जा सकता था, नेविल को कोई पार्टनर नहीं मिल पाया। तुम मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हो, हैरी ने उसे बताया। ठीक है, तीन की गिनती पर। एक, दो, तीन। कमरे में अचानक निरस्त्र भाव का शोर होने लगा। छड़ियाँ सभी दिशाओं में उड़ने लगी। चूके हुए मंत्र शेल्फ पर रखी पुस्तकों पर पड़ते हुए उन्हें हवा में उड़ाने लगे। हैरी नेविल के लिहाज से बहुत फुर्तीला था, जिसकी छड़ी उसके हाथ से उड़ी और छत से टकरा कर चिंगारियों की बारिश करने के बाद धम्म के साथ एक बुक शेल्फ पर गिरी, जहाँ से हैरी ने उसे आवाहन मंत्र से बुला लिया। चारों तरफ़ देखते हुए उसने सोचा कि उसका यह सुझाव सही था कि उन्हें सबसे पहले मूलभूत मंत्रों से प्रैक्टिस शुरू करनी चाहिए। काफ़ी गड़बड़ झाला चल रहा था। कई विद्यार्थी तो अपने विरोधियों को निरस्त ही नहीं कर पा रहे थे। मंत्रों के कमज़ोर होने के कारण उनके विरोधी सिर्फ़ कुछ कदम पीछे उछल रहे थे या चौंक रहे थे। निरस्त्र भाव, नेविल ने कहा। हैरी का ध्यान उसकी तरफ़ नहीं था, इसलिए छड़ी उसके हाथ से उड़ गई। मैंने ये कर दिया, नेविल ने खुशी खुशी कहा। मैंने यह काम पहले कभी नहीं किया है, मैंने ये कर दिया। बहुत बढ़िया, हैरी ने उत्साह बढ़ाते हुए कहा। उसने उसे यह नहीं बताया कि सचमुच की लड़ाई में नेविल का विरोधी विपरीत दिशा में नहीं घूरेगा और अपनी छड़ी को अपने बगल में ढीला नहीं छोड़ेगा। सुनो नेविल, तुम रॉन और हरमाइनी के साथ बारी बारी से दो मिनट के लिए प्रैक्टिस कर लो। तब तक मैं चारों तरफ़ घूमकर देख लेता हूँ कि बाकी लोग कैसा कर रहे हैं। हैरी कमरे के बीच में पहुँच गया। वहाँ पर जकारिया स्मिथ के साथ एक बड़ी अजीब चीज़ हो रही थी। जब भी वह एंथनी गोल्डस्टीन को निरस्त्र करने के लिए अपना मुँह खोलता था तो हर बार उसकी खुद की छड़ी उड़ जाती थी। हालाँकि एंथनी कुछ नहीं बोल रहा था। इस रहस्य को सुलझाने के लिए हैरी को ज़्यादा दूर नहीं देखना पड़ा। फ्रेड और जॉर्ज स्मिथ से कुछ फुट दूर खड़े थे और बारी बारी से उसकी पीठ की तरफ़ अपनी छड़ियों से इशारा कर रहे थे। सॉरी हैरी, जॉर्ज ने जल्दी से कहा, जब हैरी की निगाह उस पर पड़ी। इतना बेहतरीन मौका हम कैसे चूकते? हैरी बाकी जोड़ियों के पास गया और गलत मंत्र पढ़ने वालों को सुधारने लगा। जिनी ने माइकल कॉर्नर के साथ जोड़ी बना ली। वह बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही थी, जबकि माइकल या तो बहुत बुरा था या फिर जिनी पर मंत्र नहीं पढ़ना चाहता था।
अर्नी मैकमिलन अपनी छड़ी को अनावश्यक रूप से लहरा रहा था और अपने पार्टनर को बचाव करने का समय दे रहा था। क्रीवी बंधु उत्साही लेकिन गड़बड़ थे और उन्हीं के विशेष प्रयासों के कारण उनके चारों तरफ़ के शेल्फों पर से पुस्तकें उड़ रही थीं। लूना लवगुड भी हमेशा एक सा प्रदर्शन नहीं कर रही थी। कभी कभार वह जस्टिन फिंच फ्लैचली की छड़ी को उड़ाने में कामयाब हो जाती थी, लेकिन बाकी समय सिर्फ़ फ्लैचली के बाल खड़े हो जाते थे। ठीक है, रुक जाओ, हैरी चिल्लाया। रुक जाओ, रुक जाओ। उसने सोचा कि मुझे एक सीटी की ज़रूरत है। तत्काल उसे सबसे पास वाली पुस्तकों के ऊपर एक सीटी पड़ी दिख गई। उसने उसे उठाकर बजाया। सबने अपनी छड़ियाँ झुका ली। यह बुरा नहीं था, हैरी ने कहा, लेकिन अभी सुधार की काफ़ी गुंजाइश है। जकारिया स्मिथ ने उसे गुस्से से देखा। हम दोबारा कोशिश करते हैं। वह दोबारा कमरे में घूरने लगा और यहाँ वहाँ रुककर सुझाव देता रहा। धीरे धीरे सभी का प्रदर्शन सुधरता गया। कुछ समय तक वह चो और उसकी सहेली के आसपास जाने से कतराता रहा, लेकिन कमरे में बाकी हर जोड़ी के पास दो दो बार जाने के बाद उसे लगा कि अब वह उन्हें ज़्यादा देर तक नज़रअंदाज नहीं कर सकता। ओ नहीं, चो ने तेज़ी से कहा जब वह पास आया। निरस्त्र भव, मेरा मतलब है निरस्त्र आग। ओ, मैं सॉरी मैरिटा। उसके घुंघराले बालों वाली सहेली की आस्तीन में आग लग गई थी। मैरिटा ने उसे अपनी छड़ी से बुझाया और हैरी की तरफ़ गुस्से से घूरा, जैसे यह उसकी गलती हो। चो ने हैरी को दुखी मन से बताया, तुम्हें देखकर मैं बौखला गई थी, इससे पहले मैं सब कुछ ठीक कर रही थी। यह बहुत अच्छा था, हैरी ने झूठ बोल दिया, लेकिन चो की भौहें उठाने पर आगे बोला, नहीं, यह बुरा था, लेकिन मैं जानता हूँ कि तुम यह काम सही तरीके से कर सकती हो। वह वहाँ से देख रहा था। वह हँसी। उसकी सहेली मैरिटा ने उसकी तरफ़ चिढ़कर देखा और मुड़ गई। उसका बुरा मत मानना, चो बुदबुदाई। वह दरअसल यहाँ नहीं आना चाहती थी, लेकिन मैं ज़बरदस्ती उसे अपने साथ ले आई। उसके माता पिता ने उसे ऐसा कोई भी काम करने से मना कर दिया है जिससे अमरीश परेशान हो जाए। देखो, उसकी मम्मी मंत्रालय में काम करती हैं। और तुम्हारे माता पिता? हैरी ने पूछा। उन्होंने भी मुझे अमरीश से पंगा लेने से मना किया है, चो ने गर्व से तनते हुए कहा। लेकिन सेड्रिक के साथ जो हुआ उसके बाद मैं तुम जानते हो कौन से कैसे नहीं लड़ूँगी। उसने वाक्य अधूरा छोड़ दिया। वह थोड़ी परेशान दिखने लगी और उनके बीच एक अजीब सी खामोशी छा गई। टेरी बूट की छड़ी हैरी के कान के पास से उड़ते हुए निकली और एलिसिया स्पिनेट की नाक पर पड़ी। मेरे डैडी तो मंत्रालय के विरोध में होने वाले हर काम में पक्ष लेते हैं, लूना लवगुड ने गर्व से हैरी के ठीक पीछे से कहा। स्पष्ट रूप से वह उनकी बातें सुन रही थी, जबकि जस्टिन फिंच फ्लैचली उन दुशालों से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था जो उड़कर उसके सिर के ऊपर उलझ गए थे।
वे हमेशा कहते हैं कि फज कुछ भी कर सकते हैं। मेरा मतलब है, फज ने कितने सारे पिशाचों की हत्या की है, और ज़ाहिर है वे नए नए खतरनाक जहर विकसित करने के लिए रहस्य विभाग का इस्तेमाल करते रहते हैं। वे ये जहर हर उस व्यक्ति को चुपके से खिला देते हैं जो उनके साथ असहमत होता है, और फिर उनका अंगयूबलर स्लैश किल्टर भी तो है। पूछना मत, हैरी ने चो से बुदबुदा कर कहा, जब उसने हैरानी से अपना मुँह खोला। चो हंस पड़ी। सुनो हैरी, हरमाइनी ने कमरे के दूसरे सिरे से आवाज़ लगाई, क्या तुमने समय देखा? उसने अपनी घड़ी देखी और उसे यह देखकर सदमा लगा कि नौ बजकर दस मिनट हो चुके थे, जिसका यह मतलब था कि उन्हें तत्काल अपने हॉल में लौटना होगा। अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो फिल्च उन्हें पकड़कर सजा दे सकता है। उसने सीटी बजाई। सभी ने निरस्त्र भाव चिल्लाना बंद कर दिया और आखिरी दो तीन छड़ियाँ फर्श पर गिर गईं। यह बहुत अच्छा था, हैरी ने कहा, लेकिन समय खत्म हो चुका है, इसलिए अब अच्छा यही रहेगा कि हम यहाँ से चल दें। अगले सप्ताह इसी समय इसी जगह। और जल्दी नहीं मिल सकते, डीन थॉमस ने उत्सुकता से कहा और कई विद्यार्थियों ने सहमति में अपना सिर हिलाया। बहरहाल एंजेलिना ने जल्दी से आगे कहा, क्विडिच का मौसम शुरू होने वाला है, हमारी टीम को प्रैक्टिस भी तो करनी है। तो फिर अगले बुधवार को रात को मिलते हैं, हैरी ने कहा। तब हम अतिरिक्त मीटिंगों के बारे में फैसला कर सकते हैं। चलो, अब चलते हैं। उसने हॉगवर्ट्स के नक्शे को दोबारा बाहर निकाला और सावधानी से जाँच की कि सातवीं मंजिल पर कोई टीचर तो नहीं है। उसने उन सभी को दो, तीन, चार की जोड़ियों में बाहर भेजा और उनके छोटे बिंदुओं को तनाव से देखता रहा जब तक कि वे अपने अपने गलियारों में सुरक्षित नहीं पहुँच गए। मेहनतकश के विद्यार्थी अपने बेसमेंट वाले गलियारे में, जो किचन तक जाता था, चीलघात के विद्यार्थी महल के पश्चिमी सिरे वाली मीनार में और गरुड़द्वार के विद्यार्थी मोटी औरत की तस्वीर तक जाने वाले गलियारे में। अब अंत में वहाँ हैरी, रॉन और हरमाइनी बचे तो हरमाइनी बोली, हैरी, यह सचमुच अच्छा रहा। हाँ, अच्छा था, रॉन ने उत्साहपूर्वक कहा जब वे दरवाजे से बाहर निकले और उसे अपने पीछे दीवार में ओझल होते हुए देखा। हैरी, तुमने देखा मैंने हरमाइनी को निरस्त्र किया था। सिर्फ़ एक बार, हरमाइनी ने बुरा मानते हुए कहा। तुमने मुझे जितनी बार निरस्त्र किया, मैंने उससे ज़्यादा बार तुम्हें निरस्त्र किया था। मैंने सिर्फ़ तुम्हें एक बार नहीं, तीन बार निरस्त्र किया था। देखो, इसमें तुम उसे मत गिनो जब तुम पैर उलझने के कारण लड़खड़ा गए थे और मेरे हाथ से छड़ी गिरा दी थी। हॉल की तरफ़ लौटते समय वे पूरे रास्ते बहस करते रहे, लेकिन हैरी उनकी बातें नहीं सुन रहा था। उसकी एक आँख तो हॉगवर्ट्स के नक्शे पर थी, लेकिन वह चो के बारे में सोच रहा था, जिसने कहा था कि वह उसके पास आने पर बौखला जाती है।